अगर मैं आप लोगों से कहूं कि आप लोग अपनी Android app drag and drop करके बहुत ही जल्दी एज लेस एज 15 मिनट्स में बना सकते हैं तो आप लोग को कैसा लगेगा? और ये ऐप कोई मामूली ऐप नहीं होने वाली है, हम प्रोडक्शन ग्रेड ऐप्स बनाने वाले हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके, नो कोड। और अगर कोडिंग भी करी हमने, बहुत कॉम्प्लेक्स ऐप भी बनाई, तो लो कोड का इस्तेमाल करके ज्यादा से ज्यादा ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने टाइम को बचा के, चाहे फिर हम डेवलपर हो कि नहीं, हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और आने वाले टाइम में अपनी प्रोडक्टिविटी को अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पर बस क्रिएटिविटी और जानकारी का खेल है जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। आज अपने एक्सपीरियंस से मैं आप लोगों को एक चीज सिखाने वाला हूं और वो है एंड्रॉइड ऐप्स को बिल्ड करना फ्रॉम स्क्रैच, कम से कम मेहनत में, कम से कम टाइम बिताए। ये वीडियो आप लोगों के ऐप डेवलपमेंट करियर को रिवॉल्यूशनाइज कर देगा, ये मेरा वादा है। आप लोग देखो ध्यान से किस तरह से बनाते हैं ऐप। मैं आप लोगों को इस वीडियो में APK एक्सपोर्ट करके दिखाऊंगा। मैं चाहता हूं कि सब लोग इस वीडियो को देखें, क्योंकि मैं दिल से चाहता हूं कि आप लोगों को इस तरह की रिवॉल्यूशनरी टेक्नोलॉजीज के बारे में मालूम हो। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's get started. So guys, मैं आ चुका हूं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और मैं इस वीडियो को स्टार्ट करने जा रहा हूं एक ऐसी ऐप बनाकर जिसमें आप लोग लो कोड का इस्तेमाल करके एक बहुत ही अच्छी ऐप, एक प्रोडक्शन रेडी ऐप बना सकते हो। तो मैं यहाँ पर आ चुका हूँ flutterflow.io पे, साइन इन करूंगा। सबसे पहले आपका अकाउंट नहीं है तो आप लोग सबसे पहले एक अपना अकाउंट बना लेना, ठीक है। मैं साइन इन कर रहा हूँ यहाँ पर और मैं साइन इन करूंगा वाया गूगल। आप साइन अप कर सकते हो अगर आप लोग का अकाउंट नहीं बना हुआ है। और मैं स्टार्ट करूंगा यहाँ पर, सबसे पहले मैं यहाँ पर साइन इन कर लेता हूँ। मैं स्टार्ट करूंगा एक नई ऐप बनाने से और उस नई ऐप को मैं बनाऊंगा let us say as an app जिसमें कि लॉगिन हो, ठीक है। मान लो मैं बनाना चाहता हूं एक ऑथ ऐप, तो मैं काम करूंगा एक न्यू Project बनाऊंगा, या क्रिएट न्यू आपको दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर अपनी Project का नाम लिखूंगा माई ऑथ, ठीक है। मैं लिखूंगा माई ऑथ, यानी कि एक ऐसी ऐप बनाएंगे जिसमें ऑथेंटिकेशन हो कि यार यूजर आए, लॉगिन करे, साइन अप करे। डेटाबेस कहाँ पर होगा, स्टोर कहाँ पर करेंगे क्रेडेंशियल्स, Firebase में। क्या हम कोड करेंगे? नहीं, एज लो एज पॉसिबल। ये एक Low Code प्लेटफॉर्म है, लेकिन ऐप्स आप लोग प्रोडक्शन रेडी बना सकते हो, ये मैं साबित करूंगा इस वीडियो में। तो आप क्या करें, यहाँ पर माई ऑथ नाम का मैंने एक Project बनाया, मैं क्रिएट ब्लैंक पर क्लिक करूंगा, एक ब्लैंक Project बनाऊंगा, सेटअप Firebase को मैं यहाँ पर ऑन कर दूंगा, नेक्स्ट स्टेप करूंगा और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, इनेबल ऑथेंटिकेशन करूंगा क्योंकि मुझे Firebase में ऑथेंटिकेशन चाहिए, ठीक है। और ये करने के बाद क्रिएट यूजर कलेक्शन को भी मैं चेक कर दूंगा, ठीक है। मुझे यूजर कलेक्शन भी बनाना है, यानी कि यूजर्स नाम की एक कलेक्शन जिसमें हमारे यूजर स्टोर होंगे, ठीक है। क्या होगा हमारा एंट्री पेज, मैं बनाऊंगा एक लॉगिन पेज के नाम से पेज, तो मैं क्रिएट ब्लैंक पर क्लिक करूंगा, ठीक है। और यहाँ पर लिख दूंगा इसका नाम लॉगिन पेज, क्रिएट पेज पर क्लिक करूंगा और इसके बाद लॉग्ड इन पेज भी एक बना दूंगा जो कि हमको दिखेगा जब यूजर लॉग्ड इन हो जाएगा। तो क्रिएट ब्लैंक पर क्लिक करूंगा और यहां पर लिखूंगा लॉग्ड इन पेज, ठीक है। तो ये हमारा लॉग्ड इन पेज है। दो पेजेस मैंने यहाँ पर बना लिए। अब मैं स्टार्ट बिल्डिंग पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं अब बिल्ड करना स्टार्ट कर सकता हूं, लेकिन मेरा जो Firebase सेटअप है वो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। तो मैं यहाँ Firebase पे आऊंगा और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, क्रिएट Project पर क्लिक करूंगा क्योंकि मुझे एक Firebase Project बनाना पड़ेगा। इसका नाम मैं माई ऑथ रखूंगा। अब यहाँ पर रीजन मैं चूज करूंगा मुंबई, क्योंकि मुंबई नजदीकी रीजन है मेरा। और इसके बाद मैं साइन इन विद गूगल करूंगा and this time we are signing in to Firebase, ठीक है। यहाँ पर ये क्रिएट कर रहा है Project Firebase में। क्या है Firebase? Firebase एक backend cloud computing service and application development platform है, जिसमें आप लोग रियल टाइम डेटा स्टोर कर सकते हो, इसको ऑथेंटिकेशन के लिए यूज कर सकते हो। फ्री टीयर होता है इनका, तो आप लोग फ्री टीयर यूज कर सकते हो। और उसके बाद आप जीसीपी से पे कर सकते हो, गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म से कनेक्ट करके इसको पे कर सकते हो। ये थोड़ा टाइम ले रहा है यहाँ पर Project बनाने में, तो ये जैसे ही Project इसका बन जाएगा मैं वापस आऊंगा। लेता है एक से दो मिनट, तो हम लोग वेट करेंगे इसके Project बनाने का। अब आप लोग अगर यहाँ पर देखोगे तो Firebase Project जो है आपका क्रिएट हो चुका है। तीन से पांच मिनट लगते हैं, कभी कभी जल्दी भी हो जाता है, कभी कभी देर लेता है। इसके बाद इनेबल ऑथ ऑन Firebase पर आप लोग क्लिक करोगे, जैसे ही आप लोग यहाँ पर ऑथेंटिकेशन इनेबल कर पाओगे, तो मैं यहाँ पर ऑथेंटिकेशन इनेबल करूंगा गेट स्टार्टेड पर क्लिक करके। एंड इसके बाद मैं यहाँ पर सिर्फ ईमेल प्रोवाइडर चुनूंगा, ईमेल पासवर्ड चुनूंगा और सेव कर दूंगा, ठीक है। आप चाहें तो गूगल के थ्रू लॉगिन करवाना चाहते हैं, और भी बहुत सारे प्रोवाइडर्स इसमें मौजूद हैं, बट अभी मैं एकदम सिंपल रखूंगा चीजों को। ईमेल पासवर्ड के थ्रू ऑथेंटिकेशन अपना रखूंगा। इसके बाद स्टोरेज को इनेबल करना पड़ेगा आपको, जिससे कि आप लोग जो है फाइल्स वगैरह अपलोड कर पाओ और डेटाबेस वगैरह बना पाओ। तो ये सारी चीजें आप लोगों को इनेबल करनी पड़ेंगी। तो मैं स्टार्ट एंड टेस्ट मोड करूंगा, नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा और डन पे क्लिक करूंगा, ठीक है। तो ये करने के बाद एक डिफॉल्ट बकेट आपका इस Project के अंदर क्रिएट हो रहा है। तो इसका वेट करेंगे, ये जितनी देर में क्रिएट होगा मैं वेट करूंगा, फिर वापस आऊंगा। और एक बार ये सब हो गया तो मुझे ऑटो जनरेट कॉन्फ़िग फाइल्स पे क्लिक करके अपनी कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स को जनरेट करना पड़ेगा। It's almost done and yes हो गया। तो ये जो स्टोरेज है ये भी हमने यहाँ पर इनेबल कर दी है। अब मैं ऑटो जनरेट कॉन्फ़िग फाइल्स पर क्लिक करूंगा और ये यहाँ पर, अ, Firebase की कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स को जनरेट कर देगा। अब यहाँ पर हमारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स जो है वो जनरेट हो चुकी हैं। इसके बाद आपको ये आइकन दिख रहा है फायर स्टोर का आइकन, इस पर आप लोग क्लिक करोगे, ये सेटिंग्स वाले गियर आइकन पर क्लिक करोगे और इस पर क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है कि ये फायर स्टोर रूल्स जो है नॉट डिप्लॉयड आ रहा है, आप लोग इसको डिप्लॉय कर दोगे, ठीक है। तो इसको आप डिप्लॉय कर दोगे, जैसे ही आपके ये रूल्स डिप्लॉय हो जाएंगे इसको डिप्लॉय नाउ पर क्लिक कर दोगे और ये जो रूल्स हैं ये सब जो है डिप्लॉय हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका वेट करेंगे और ये डिप्लॉय हो चुके हैं। अब हम आएंगे अपनी ऐप में, ठीक है। और यहाँ पर हमारी जो ये ऐप है इसके अभी हम लॉगिन पेज पर हैं, तो हम एक लॉगिन पेज बनाएंगे और इसको बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक टेक्स्ट फील्ड का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं अगर आप लोगों को दिखाऊं, ये टेक्स्ट फील्ड है मेरी, मैं इसको यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा और एक और टेक्स्ट फील्ड लेकर आऊंगा, एक और टेक्स्ट फील्ड लेकर आऊंगा, तीन टेक्स्ट फील्ड लेकर आऊंगा, एक ईमेल के लिए, एक पासवर्ड के लिए, एक जनरेट पासवर्ड के लिए, ठीक है। तो मैंने तीन टेक्स्ट फील्ड यहाँ पर ले ली और एक मैं लेने वाला हूँ यहाँ पर बटन, ठीक है। तो एक बटन यहाँ पर मैं ले लूंगा और ये मैं यहाँ पर बटन लेकर अब इन फील्ड्स को कॉन्फ़िगर करूंगा। अब यहाँ पर मैं लेबल हेयर पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर जो लेबल हेयर है इसको चेंज करके मैं कर दूंगा ईमेल, ठीक है। और इसके बाद ये मैंने क्या कर दिया, E M A I L email, और ईमेल के बाद यहाँ पर मैं करूंगा पासवर्ड और इसके बाद यहाँ पर मैं करूंगा कंफर्म पासवर्ड, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कर दूंगा कंफर्म पासवर्ड और ये करने के बाद मैं जो पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड है उसको मार्क कर दूंगा एज अ पासवर्ड फील्ड। तो ये हमारी पासवर्ड फील्ड होने वाली है और ये आइकन साइज को 22 पिक्सल्स कर दूंगा ताकि ये मुझे ये वाला आइकन दिखे। एंड सेम मैं यहाँ पर भी कर दूंगा, इसको आइकन साइज को 22 पिक्सल्स कर दूंगा। एंड ऑब्वियसली यहाँ पर थोड़ी बहुत मैं जो पैडिंग है वो देना चाहूंगा, तो टॉप से अगर मैं, उप्स मैंने अगर जो टॉप है उसको 12 कर दिया अगर, और इसमें भी मैं टॉप से 12 दे दूँगा, तो यहाँ पर भी टॉप से 12 और यहाँ पर भी टॉप से 12, ताकि हमारी ये ऐप अच्छी दिखे। और ये जो बटन है इसमें भी टॉप से मैं दे दूँगा 12, ठीक है। इनफैक्ट 23 दूँगा, थोड़ा दूरी पे होना चाहिए बटन। और इसको मैं कर दूँगा लॉग इन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसका जो टेक्स्ट है वो कर दूँगा लॉग इन। अब मैं चाहता हूँ कि कोई भी इंसान लॉग इन पर क्लिक करे तो वो सीधा क्या हो, लॉग इन हो जाए, उसका एक अकाउंट बन जाए और वो अकाउंट बन के लॉग्ड इन वाली जो हमारी पेज है उसमें चला जाए, ठीक है। तो ये एक मैंने पेज बनाई है। अब इस स्क्रीन से मैं चाहता हूँ दूसरी स्क्रीन में मैं जाऊँ, तो मैं क्या करूंगा, एक्शंस में जाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। ये दिख रहा है आपको एक्शंस, इस पर क्लिक करके हम लोग दूसरी स्क्रीन पर जा सकते हैं। और यहाँ क्लिक करने के बाद आप ऐड एक्शन करें, तो ऐड एक्शन और ऐड एक्शन के बाद आप कहेंगे कौन सा एक्शन, ऑन टैप। जैसे ही मैं टैप करूं, यानी जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूं, उंगली से टैप करूं, मैं क्या चाहता हूं, या तो मैं किसी दूसरी स्क्रीन में सिर्फ नेविगेट करना चाहूंगा, या फिर मैं चाहूंगा कि मेरा अकाउंट बन जाए। तो मैं कहूंगा यार मेरा अकाउंट बन जाए, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं यहाँ पर कहूंगा कि जैसे ही कोई टैप करे, बैक एंड डेटाबेस में जाऊंगा, Firebase ऑथेंटिकेशन में जाऊंगा और मैं कहूंगा क्रिएट अकाउंट। और इसके बाद यहाँ पर अगर आप इसको चेक करते हो तो क्या होगा कि अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है ईमेल और पासवर्ड से तो वो लॉगिन कर देगा, नहीं बना हुआ है तो वो एक नया अकाउंट बना देगा आपके लिए, ठीक है। तो ये आप करके अगर ऐसा करोगे तो आपका लॉगिन पर क्लिक करके एक नया अकाउंट बन जाएगा, ठीक है। अब ऑथ प्रोवाइडर क्या करोगे आप, ईमेल, ठीक है। ईमेल फील्ड क्या होगी आपकी, ये टेक्स्ट फील्ड वन, ठीक है। तो मैं काम करूंगा, इन टेक्स्ट फील्ड्स को थोड़ा चेंज कर लूंगा। तो ये जो है इसका नाम मैं टेक्स्ट फील्ड ना करके ईमेल कर लूंगा, इसका नाम करके मैं पास कर लूंगा और इसका नाम मैं चेंज करके कंफर्म पास कर लूंगा, यानी कि सी पास। वापस से आता हूं अपने इस लॉगिन बटन के क्लिक पर। तो ये मैंने यहाँ पर ईमेल फील्ड को कर लूंगा ईमेल, पासवर्ड फील्ड को कर दूंगा पास, कंफर्म पासवर्ड फील्ड को कर दूंगा सी पास। और आप देख रहे हो कितना स्मार्टली इसने हैंडल किया चीजों को कि पासवर्ड फील्ड थी तभी पास और सी पास दिखाए, ईमेल नहीं दिखाया मुझे वहां पर, अननेसेसरी बग आने ही नहीं देगा ये, ठीक है। तो ये करने के बाद मेरी जो स्क्रीन है वो रेडी हो चुकी है। मैं पेज टाइटल को भी चेंज कर सकता हूँ और मैं यहाँ पर कह सकता हूँ वेलकम टू सिग्मा कोर्स, ठीक है। मान लो मेरा एक कोर्स है सिग्मा कोर्स और मैं चाहता हूं कि उसके वीडियोस मैं लॉग इन करके लोगों को दिखाऊं, ठीक है। तो वेलकम टू सिग्मा कोर्स की आप लोग साइन अप करो और उसके बाद वीडियोस देखो। अब क्या होता है FlutterFlow में कि आप लोग किसी भी ऐप को रन करना चाहते हो तो आप उसको टेम्परेरीली टेस्ट मोड में रन कर सकते हो यहाँ क्लिक करके। तो मैं जैसे यहाँ पर क्लिक करूंगा, आप देखो एक नई टैब खुलेगी और यहाँ पर मैं अपनी ऐप को देख सकता हूँ कि मेरी ऐप चलने के बाद कैसी दिखेगी। तो यहाँ पर आप देखो कि ये रन हो रही है, मैं वेट कर रहा हूँ इसके रन होने का, और ये क्या कर रहा है, एक टेस्टिंग सेशन आप लोगों के लिए बना रहा है। टेस्टिंग सेशन क्या होता है कि आप लोग इंस्टेंट रीलोड कर सकते हो। अगर आपने फ्लटर के साथ काम किया है या आपने अगर एंड्रॉइड Java के साथ भी काम किया ना, तो आपको पता होगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। हॉट रीलोड के बटन्स होते हैं, उनकी जो सबसे बड़ी खासियत होती है वो ये होती है कि आपकी ऐप को दोबारा बिल्ड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं वेट कर रहा हूँ इसका और मुझे यहाँ पर मेरी ऐप जो है वो प्रीव्यू होकर मिल जाएगी। क्या ये एक प्रोडक्शन रेडी फ्रेमवर्क है? हाँ यार, हाँ, ये एक लो कोड प्लेटफॉर्म है जिससे आप प्रोडक्शन रेडी एप्स निकाल सकते हैं। और अपनी एप्स को आप यहाँ क्लिक करके डाउनलोड APK पे क्लिक करके इसकी APK डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कोड पे क्लिक करके आप इसका कोड डाउनलोड कर सकते हैं और उस कोड को आप चेंज कर सकते हैं। तो लिमिटलेस है यार पॉसिबिलिटीज इसकी, क्योंकि यार जो काम शायद आप लोग कोड लिख के करते थे, वो अब आप यहाँ पर बहुत ही सिंपल इंटरफेस के साथ करोगे एंड टाइम के साथ आप सीखते ही चले जाओगे। जैसे आप अपने फोन में इंस्टा चलाना सीखते हो व्हाट्सएप चलाना सीखते हो FlutterFlow को भी बस चलाना सीखना है कि भाई ये कर दो, ये कर दो, जैसे आप अपना कंप्यूटर चलाते हो, ये कर दो, ये कर दो, ये कर दो, ऐप रेडी है, एआई भी इसमें इंटीग्रेटेड है, काफी बढ़िया है यार, ठीक है। मैं इसकी जितनी तारीफें करूँ उतनी कम है और वही मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि ये छोटी मोटी चीज नहीं है, ये एक काफ़ी बड़ी डील है, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ Harry at C W H dot com, मैंने एक यहाँ पर ईमेल लिखा और मैं यहाँ पर पासवर्ड में लिखता हूँ मान लो one two three four five six seven eight. अगर मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो ये दिख जाएगा one two three four five six seven eight और यहाँ पर भी ये दिख जाएगा। मैं जैसे ही लॉग इन पर क्लिक करूंगा मेरा एक अकाउंट बन जाएगा और वो अकाउंट बन के मैं रीडायरेक्ट कहाँ पर हो गया, मैं दूसरी वाली स्क्रीन में रीडायरेक्ट हो गया। कि ये अकाउंट एक्चुअल में बना कि यहाँ पर ये मुझे दिखेगा, यूजर्स पे मैं क्लिक करूंगा तो हाँ यार ये अकाउंट बन गया है Harry at C W H dot com और यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन जो है वो स्टोर हो गई है, ठीक है, बढ़िया। अब मुझे क्या करना है कि अपनी दूसरी स्क्रीन पे काम करना है जो कि है मेरी कौन सी स्क्रीन। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूं, ये हमारा स्टोरी बोर्ड है, आपका एक लॉगिन पेज है, उसके बाद आपका एक लॉग्ड इन पेज है। आप लॉग्ड इन पेज पर अब काम करें। लॉग्ड इन पेज में कैसे सेलेक्ट करूंगा, यहाँ क्लिक करके। मेरे लॉग्ड इन पेज में अभी कुछ भी नहीं है। मैं चाहता हूं कि मेरे लॉग्ड इन पेज में मैं यहाँ पर विजेट्स में आऊंगा, मैं आप लोग को दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं विजेट्स में आऊंगा और मैं विजेट्स में आकर सबसे पहले एक टेक्स्ट लगाऊंगा और ये जो टेक्स्ट है मेरा इसको मैं लगाऊंगा एक कंटेनर के अंदर। तो मैं टेक्स्ट ना लगाकर सबसे पहले एक कंटेनर बनाऊंगा। तो मैं इस टेक्स्ट को डिलीट करता हूँ, डिलीट की का इस्तेमाल करके एक कंटेनर लेकर आऊंगा। इस कंटेनर की जो विड्थ है, इस कंटेनर की जो विड्थ है वो मैं क्या करूंगा, इनफाइनाइट करूंगा। और वो मैं कैसे कर सकता हूँ इनफाइनाइट, इस कंटेनर की विड्थ को मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो इसकी विड्थ और हाइट जो है, ये देखो हाइट हंड्रेड है, विड्थ हंड्रेड है। मैं कहूंगा विड्थ मुझे इनफाइनाइट चाहिए और इसकी जो हाइट है वो मुझे कितनी चाहिए, अभी तो हंड्रेड पिक्सल्स मैंने कर रखी है। मैं यहाँ पर टेक्स्ट लेकर आऊंगा एक इस कंटेनर के अंदर। अभी कह रहा है कंटेनर के अंदर आप कॉलम के फॉर्मेट में रखना चाहते हो या रो के फॉर्मेट में रखना चाहते हो। तो मैं कहूंगा यार मैं कॉलम के फॉर्मेट में रखना चाहता हूँ, ठीक है। कुछ भी आएगा तो वो नीचे की तरफ आएगा, ये कॉलम के फॉर्म में जो है यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने गलती कर दी, मुझे रो करना चाहिए था एक्चुअली, क्योंकि मैं बताता हूँ क्यों रो करना चाहिए था, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये इस तरह से आए, ठीक है। तो ये हेलो वर्ल्ड टेक्स्ट मेरा यहाँ पर आ गया, ठीक है, ये मेरा कंटेनर है, ठीक है। अगर मैं इसमें एक दूसरा टेक्स्ट लेकर आऊंगा तो ये इस तरह से आएगा, ठीक है। तो अगर आपको कॉलम चाहिए तो आप कॉलम यूज कर सकते हो, रो चाहिए तो रो यूज कर सकते हो, ये आपकी मर्जी होगी। तो मैं अगर इसको दोबारा डिलीट करूंगा और मैं चाहूँ कि ये कॉलम में आ जाए तो कॉलम में मैं इसको ले लूंगा। अगर आप चाहते हो इस चीज को चेंज करना तो आप इस कंटेनर को दोबारा से यहाँ पर ला सकते हो और इसके बाद यहाँ पर एक टेक्स्ट ला सकते हो कंटेनर के अंदर। और मैं यहाँ पर जो मेरा कंटेनर है इसकी जो विड्थ है वो मैं करना चाहूंगा, जो हंड्रेड हंड्रेड लिखी हुई थी उसको मैं, मैं टेक्स्ट को नहीं, मैं कंटेनर को एक्चुअली सेलेक्ट करना चाहता हूँ। तो मैं अगर कंटेनर को सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो उसका भी आपको एक तरीका बताता हूँ क्या है कि आप यहाँ क्लिक करके कंटेनर को सेलेक्ट कर सकते हैं और इसकी जो विड्थ है अगर आप चाहते हैं कि हंड्रेड परसेंट हो जाए तो आप इसको यहाँ पर इनफाइनाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ कंटेनर पर क्लिक करूं और इनफाइनाइट पे क्लिक करूं तो ये जो है फुल विड्थ ले लेगा, ठीक है। और ये हेलो वर्ल्ड टेक्स्ट मेरा यहाँ पर है। अगर मैं चाहता हूँ कि ये सेंटर हो जाए तो मैं इसके अलाइनमेंट को सेंटर कर दूंगा, यहाँ पर चाहूँ तो यहाँ पर हो सकता है ये, ठीक है। अगर मैं इसके साइज को बढ़ाना चाहूँ टेक्स्ट के तो मैं इसके टेक्स्ट के साइज को बढ़ा सकता हूँ। मान लो मैं करना चाहता हूँ इसको थर्टी फोर, काफी बड़ा हो गया, बट स्टिल मे बी मैं चाहूँ थर्टी फोर, ठीक है। और मैं यहाँ पर अगर कर दूँ पेज टाइटल को वेलकम टू सिग्मा, और मैं यहाँ पर अपना कैमरा ऑन कर लेता हूँ, ठीक है, सिग्मा कोर्स, ठीक है। मान लो मैं कहता हूँ वेलकम टू सिग्मा कोर्स, तो यहाँ पर आप लोग को दिख रहा है कि किस तरह से हम लोग इसको किसी भी एक कंटेनर को सिलेक्ट कर सकते हैं या टेक्स्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, जो ये टेक्स्ट है मैं चाहूंगा कि यार यहाँ पर ईमेल आ जाए, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, ठीक है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये जो आपको दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं चाहूंगा कि ऑथेंटिकेटेड यूजर का ईमेल दिख जाए, तो यहाँ पर ऑथेंटिकेटेड यूजर का ईमेल आ जाएगा। फिर मैं चाहूंगा यार एक लॉग आउट बटन भी होना चाहिए यार, जब इतना कुछ हम बना रहे हैं तो एक लॉग आउट बटन भी हो तो कितना अच्छा हो। तो मैं यहाँ पर इसको रैप इन कॉलम करूंगा और इसके ऊपर से मैं थोड़ी सी स्पेसिंग देने वाला हूँ और मैं इस बटन का नाम रखने वाला हूँ लॉग आउट, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर लॉग आउट दे दूंगा नाम, और इसको लॉग आउट नाम देने के बाद मैं चाहूंगा कि इसको मैं बाइंड करूँ एक एक्शन, ऐड एक्शन, और मैं चाहूंगा ऑन टैप क्या होना चाहिए, लॉग आउट होना चाहिए। तो बैक एंड डेटाबेस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा Firebase ऑथेंटिकेशन में और लॉग आउट में, ठीक है। तो ये लॉग आउट कर देगा जैसे यहाँ पर क्लिक किया जाएगा। तो अब मैं क्या दोबारा से अपनी ऐप को टेस्ट मोड में लेकर जाऊँ? नहीं, मैं यहाँ इंस्टेंट रिलोड पर क्लिक कर सकता हूँ और मेरी ऐप जो है वो इंस्टेंट रिलोड हो जाएगी। तो मैं इंस्टेंट रिलोड करूंगा यहाँ पर, और जैसे ही मैं इंस्टेंट रिलोड करूंगा आप लोग देखो कि ये थोड़ा सा टाइम लेगी और मेरी अपडेटेड ऐप को यहाँ पर ला देगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वेट कर रहा हूँ अपने अपडेटेड ऐप के आने का, और जैसे ही ये आ जाएगी मेरी अपडेटेड ऐप यहाँ पर Harry at C W H dot com, जो कि मैंने ऑलरेडी लॉग इन कर रखा है, मैं लॉग आउट करूंगा तो यहाँ आ गया। मान लो मैं यहाँ पर Rohan at C W H dot com एक ईमेल बनाता हूँ, यही पासवर्ड रख देता हूँ जो ईमेल है। ऐसा कभी करना मत आप लोग अपने रियलिस्टिक अकाउंट्स के साथ, मैं यहाँ पर कर रहा हूँ लेकिन टेस्टिंग पर्पस के लिए लॉग इन पर क्लिक करूंगा। आप देखो यहाँ पर अगर मैं रिफ्रेश करूँ, यहाँ पर रिफ्रेश का ऑप्शन होता है, स्टोरेज में नहीं ऑथेंटिकेशन में होता है रिफ्रेश का ऑप्शन, सिर्फ एक यूजर है। जैसे मैं लॉग इन करूंगा ना, आप देखो Rohan at C W H dot com यहाँ पर आ गया, और लॉग आउट पर क्लिक करूंगा तो ये लॉग आउट हो जाएगा, ठीक है। काफी बढ़िया है, काफी बढ़िया चीज है, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पर देखा किस तरह से आप लोग Firebase को सेटअप कर सकते हो। अब मैं एक नया Project बनाऊंगा आप लोग को ये दिखाने के लिए कि FlutterFlow के अंदर आप लोग ऑथेंटिकेशन को और इजीली किस तरह से सेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप जैसे ही जाओगे क्रिएट ब्लैंक पर क्लिक करो, मान लो मैं एक Project बनाता हूँ और मैं इसका नाम फ्लोज डेमो करता हूँ और मैं यहाँ पर लिखता हूँ, करता हूँ क्रिएट ब्लैंक। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट बिल्डिंग पर क्लिक करूंगा और स्टार्ट बिल्डिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ मैं प्लस पे क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं फ्लोज पे आऊंगा। और फ्लोज से क्या होता है कि आप लोग एकदम पूरा ऑथेंटिकेशन सिस्टम यहाँ पर लेकर आ सकते हैं इस ऐप में। मान लो मैं यहाँ पर अकाउंट एंड प्रोफाइल क्रिएशन को ऐड टू Project करूँ तो आप देखो यहाँ पर Firebase इनेबल कर रहा है, ये यूजर्स की कलेक्शन बना रहा है, उसी के साथ साथ ये सारे पेजेस आपकी ये जो ऐप है इसमें बनने वाले हैं, ठीक है। ऐड टू Project में करूंगा और मैं क्रिएट फ्लो पर क्लिक करूंगा और ये फ्लो यहाँ पर बन गया है। और अभी मैं अगर यहाँ पर पेजेस में आऊँ तो आप देखो ये सारे के सारे पेजेस जो हैं वो क्रिएट कर दिए गए हैं, विच मीन्स कि जितनी सारी चीज़ें मुझे अभी मैनुअली करनी पड़ रही थी वो अब ऑटोमेटिकली मैं फ्लोज की सहायता से कर सकता हूँ। हम अपनी ऐप में वापस आएंगे और कंटिन्यू करेंगे जो हम बिल्ड कर रहे थे, but flows is a really powerful feature of FlutterFlow जिसको आप लोगों को जरूर से देखना चाहिए। Back to our app now. तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने यहाँ पर टेक्स्ट दिया हुआ है और ये ईमेल दिया हुआ है और मैं यहाँ पर अब क्या कर सकता हूँ, यूट्यूब वीडियोस भी लगा सकता हूँ। तो अगर मुझे यहाँ पर यूट्यूब प्लेयर लगाना है तो मैं यूट्यूब सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पर एक विजेट लगा लूँगा यूट्यूब प्लेयर की, ठीक है। और मैं रैप इन कॉलम करूँगा और यहाँ पर मेरा यूट्यूब वीडियो का प्लेस होल्डर आ गया। अब मैं कैसे करूँगा वीडियो को चेंज, मैं यहाँ पर लिंक दे दूँगा और मेरा यूट्यूब वीडियो आ जाएगा। तो मैं काम करता हूँ ना, अपना सिग्मा कोर्स जो है उसका ही वीडियो ले लेता हूँ, Playlist पर जाऊँगा या फिर मैं किसी और कोर्स का ले लेता हूँ वीडियो। लेट अस से मैं लेना चाहता हूँ अपने, हम्म, कौन से कोर्स का लूँ, मान लो मैं नेक्स्ट जीएस कोर्स का लेना चाहता हूँ।
नेक्स्ट जीएस के इस कोर्स में आप लोगों का बहुत बहुत
तो मैं तो मैं ये जो लिंक है हमारा इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पर इसको कॉपी करके मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा इस लिंक को, ठीक है। Watch question mark V is equal to यहाँ तक, और ये देखो ये आ गया, ठीक है, ये मेरा आ गया वीडियो। तो मैं ये वीडियो यहाँ पर चला सकता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, एक और बटन बना सकता हूँ और मैं कह सकता हूँ कि भाई अगले वीडियो में जाओ या फिर नेक्स्ट लेसन में जाओ, ठीक है। बटन पे मैं यहाँ पर रखूँगा बटन को और इसको मैं कर दूँगा नेक्स्ट लेसन। तो ये जो बटन का टेक्स्ट है इसको मैं कर दूँगा नेक्स्ट लेसन, ठीक है। मतलब कुल मिलाकर आप पूरी ऐप बिल्ड कर सकते हो इस तरह से। आप देखो यहाँ पर नेक्स्ट लेसन मैंने किया। अब मैं चाहता हूँ जैसे ही यहाँ पर क्लिक करें ना तो एक नई स्क्रीन आ जाए। तो मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, नेक्स्ट लेसन पर जैसे ही कोई क्लिक करे मैं एक नया पेज बना सकता हूँ और उस पेज का नाम मैं रख सकता हूँ लेट अस से लेसन टू। मैं लेसन टू रख दूंगा इस पेज का नाम लेसन टू, और मैं यहाँ पर क्रिएट पेज करूँगा और जैसे मैं क्रिएट पेज करूँगा यहाँ पर मैं एक लेसन टू लगा सकता हूँ। मान लो मैं इसमें लगाना चाहता हूँ एक यूट्यूब वीडियो, मैं यहाँ पर यूट्यूब प्लेयर लगाऊंगा और मान लो कुछ टेक्स्ट वगैरह लगाना चाहता हूँ और मैं यूट्यूब वीडियो में क्या करूँगा, अपना जो नेक्स्ट वाला वीडियो है उसका यहाँ पर मैं कॉपी करके डाल दूँगा।
पिछले वीडियो में
तो मैं यहाँ पर जो लिंक है वो कॉपी करके डाल दूँगा और यहाँ पर ये जो है सेकंड वाला वीडियो मेरा चलेगा और मैं भी यहाँ पर मैं कुछ टेक्स्ट वगैरह डाल दूँ, ठीक है। और इसका पेज टाइटल मैं चेक कर दूंगा, चेंज कर दूंगा और मैं कर दूंगा यहाँ पर फर्स्ट नेक्स्ट जेएस वेबसाइट। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा पेज है, लॉग्ड इन पेज है जो, मैं चाहूँगा कि नेक्स्ट लेसन पर क्लिक करके मैं लेसन टू में चला जाऊँ। तो मैं यहाँ एक्शन पर क्लिक करूँगा, ऐड एक्शन पर क्लिक करूँगा, ऑन टैप पर क्लिक करूँगा, नेविगेट टू लेसन टू, ठीक है। तो मैंने कहा कि जैसे ही कोई यहाँ पर क्लिक करे तो वो लेसन टू में चला जाए, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक बटन बना सकता हूँ और मैं कह सकता हूँ गो टू होम। और अगर मैं यहाँ पर एक बटन बनाऊँ और मैं इस बटन के ऊपर थोड़ा स्पेसिंग दे देता हूँ ट्वेंटी थ्री का, और मैं अगर यहाँ पर लिख दूँ होम कुछ इस तरह से, और मैं फिर कहूँ कि यार आ, इस पर जैसे ही कोई क्लिक करे मैं यहाँ पर एक्शन में जाऊँगा, ऐड एक्शन में जाऊँगा, ऑन टैप में मैं नेविगेट टू कर दूँगा लॉग्ड इन पेज। मैं कहूँगा लॉग्ड इन पेज पर आ जाओ, कोई भी अगर इस पर क्लिक करे होम पे तो लॉग्ड इन पेज पर आ जाओ। तो मैंने यहाँ पर एक बहुत अच्छा लिंक बना दिया जिसको आप यहाँ पर स्टोरी बोर्ड में देख सकते हैं कि भाई एक लॉग इन पेज है और वो लॉग्ड इन पेज में जा रहा है, नेक्स्ट लेसन पर क्लिक करो तो यहाँ जा रहा है, होम पर क्लिक करो तो वापस आ रहा है। और आप ऐसे बहुत सारे लेसन्स बना सकते हो जिस पेज जा रहा है, उसमें अलग अलग इमेजेस लगा सकते हो। जैसे कि मैं अगर आप लोगों को दिखाऊं इमेज लगाकर, तो आप यहाँ पर लेसन टू में मान लो एक इमेज लगाना चाहते हो, तो आप यहाँ पर एक इमेज कंपोनेंट का इस्तेमाल कर सकते हो और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा बारह का स्पेसिंग दे दूंगा। और यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, इमेज या तो अपलोड कर सकते हो या इसको एक पाथ से ला सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप पाथ से लाना चाहते हो तो पाथ से ला सकते हो और अगर आप चाहो तो इसको अपलोड भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इसका यूआरएल जो है नहीं देना चाहते तो आप यहाँ पर अपलोडेड फाइल पर क्लिक कर सकते हो और फाइल को अपलोड कर सकते हो। बट यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको नेटवर्क पे ही रखूँगा और यहाँ पर एक सैम्पल पिक्चर का यूआरएल दिया हुआ है जिसको मैं चेंज नहीं करना चाहता। अगर आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। मान लो मैं चाहता हूँ Firebase इमेज अगर मैं यहाँ पर लिखूँ और इमेजेस में जाऊँ, मान लो आप ये वाली इमेज यूज़ करना चाहते हो फॉर सम रीज़न, मान लो, ठीक है, मान लो आप ये यूज़ करना चाहते हो, तो आप क्या करोगे कि ये जो इमेज है इस पर क्लिक करोगे और इमेज का पाथ चेंज कर दोगे और ये यहाँ पर Firebase हो जाएगा, ठीक है। तो ये करने के बाद मैंने अपनी ऐप को काफ़ी बना लिया, ठीक है। और ये मेरा स्टोरी बोर्ड है कि भाई एक लॉगिन पेज है, एक लॉग्ड इन पेज है, फिर एक लेसन टू है। अब मैं अपनी ऐप को टेस्ट करना चाहूँगा तो मैं यहाँ पर इंस्टेंट रीलोड करके इसको टेस्ट कर सकता हूँ। वेट करूँगा इसका इंस्टेंट रीलोड होने का थोड़ा सा, और जैसे ये इंस्टेंट रीलोड हो जाएगा मैं इसके बाद क्या करूँगा कि यहाँ पर इसका वेट कर रहा हूँ मैं अभी, और जैसे ये हो जाएगा मैं वापस आऊँगा और यहाँ पर देखो मैं वापस आ चुका हूँ। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूंगा, मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ Harry two at Harry dot com और मैं पासवर्ड में भी यही लिख देता हूँ और मैं यहाँ पर इसको देख सकता हूँ पासवर्ड को अगर चाहूँ तो। लॉगिन पर क्लिक करूँगा और जैसे ही मैं लॉगिन पर क्लिक करूँगा आप देखो यहाँ पर हम आ चुके हैं नेक्स्ट लेसन, और मैं नेक्स्ट लेसन पर जैसे ही क्लिक करूँगा आप देखो हम यहाँ पर आ चुके हैं। होम पे क्लिक करूँगा तो हम नेविगेट हो रहे हैं बैक, यहाँ पर आ रहा है मेरा ईमेल लिखकर, लॉग आउट करूँगा तो मैं लॉग आउट हो जाऊँगा, ठीक है। तो एक बेसिक एप्लीकेशन हम लोगों ने यहाँ पर बना ली है। मज़ा आया यार, काफ़ी मज़ा आया। क्या मैं इसकी APK निकाल सकता हूँ? हाँ निकाल सकता हूँ, दैट्स द ब्यूटी. यहाँ पर अगर आप लोग क्लिक करोगे डेवलपर मेन्यू पे तो आपको यहाँ पर डाउनलोड कोड का ऑप्शन मिलेगा, आपको डाउनलोड APK का ऑप्शन मिलेगा। डाउनलोड कोड पे आप लोग क्लिक करके इसका कोड निकाल सकते हो and from there you can take it code wise, यानी कि आप कोड वगैरह लिखकर इसको आगे बढ़ा सकते हो, या फिर आप सीधा APK डाउनलोड करो। तो आप डाउनलोड APK पर जैसे क्लिक करोगे, देखो यहाँ पर लिख कर आ रहा है this will take two to four minutes, your APK will be downloaded when finished, you can navigate away, यानी कि वेट कर लो, बिल्ड होगी और APK आपकी जो है वो डाउनलोड हो जाएगी। APK को कैसे इंस्टॉल करना है, आप अपने फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हो, किसी भी ड्राइव के थ्रू, गूगल ड्राइव के थ्रू कर लो, या फिर आप एक डाउनलोडेबल लिंक बना लो कोई सा, कहीं पे भी अपलोड करके अपने फ़ोन में ले आओ। फ़ोन में अगर आप लोग ऐप स्टोर के अलावा कहीं से ऐप को इंस्टॉल करते हो तो हाँ आपको एक सेटिंग है वो इनेबल करनी पड़ती है, इसलिए मैंने यहाँ पर ब्लू स्टैक्स जो है वो इंस्टॉल किया हुआ है। ब्लू स्टैक्स कुछ नहीं है, एंड्रॉयड एमुलेटर है, यानी कि ये कंप्यूटर पे चलता है, पीसी पे, एक एंड्रॉयड डिवाइस की तरह। तो मैं इसमें इंस्टॉल करके आप लोग को दिखाऊंगा। एक बार हमारी APK बिल्ड हो जाए बस, और फिर आप लोग को दिखाता हूँ मैं कि APK हमारी किस तरह से काम करती है, ठीक है। सो लेट्स वेट.
APK हमारी अभी बिल्ड हो रही है और जैसे ही बिल्ड हो जाएगी ये डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। तो इसका वेट करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि डाउनलोड APK पे अभी भी इस तरह के लोडिंग आ रहा है, तो वेट करेंगे और जैसे ही हमारी लोडिंग ये ख़त्म हो जाएगी मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि किस तरह से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो अपने डिवाइस में। तो यहाँ पर जो APK बिल्ड है मेरी वो सक्सीड हो चुकी है और मेरी जो APK है वो भी डाउनलोड हो जानी चाहिए। तो यहाँ पर ये जो ऐप है वो डाउनलोड हो चुकी है my auth release dot A P K। मैं क्या करूँगा कि इसको ब्लू स्टैक्स में खोल लूँगा डबल क्लिक करके। मेरे कंप्यूटर में ब्लू स्टैक्स इंस्टॉल्ड है इसलिए ये डायरेक्टली खुलेगी ब्लू स्टैक्स में, और इस ऐप को मैं कर लूँगा इंस्टॉल, ठीक है। तो ये माई ऑथ नाम से एक फ्लटर ऐप यहाँ पर इंस्टॉल हो रही है। खोलूँगा इसको, अकाउंट बनाऊंगा Harry at H dot com, Harry मेरा पासवर्ड, हैरी वन टू थ्री कर लेता हूँ पासवर्ड, और मैं आप लोग को दिखाता हूँ पासवर्ड मेरा। अब देखो Harry one two three, Harry one two three H A B C dot com कर लेता हूँ, लॉगिन करूँगा और आप देखो यहाँ पर मैं लॉगिन हो जाऊँगा और ये मैं रियल टाइम में लॉगिन हो गया और ये अकाउंट मेरा यहाँ पर भी बन गया। मैं आपको रीलोड करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखो Harry at H A B C dot com, ठीक है। और यहाँ पर मैं इस वीडियो को प्ले कर सकता हूँ
नेक्स्ट जीएस के इस कोर्स में आप लोग।
और मैं चाहूँ तो अभी नेक्स्ट लेसन पे जा सकता हूँ। तो आप देखो ये नेक्स्ट लेसन पे मैं जा सकता हूँ, ये इमेज मुझे दिख रहा है, होम पर जा सकता हूँ और यहाँ पर मैं लॉग आउट भी कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर लॉग आउट करूँ, ये बेसिकली कंफ्यूज हो रहा है, फ़ोन में आप चलाओगे बहुत सही से चलेगा, लॉग आउट करूँगा तो ये लॉग आउट हो गया, ठीक है। तो ये ऐप हमारी APK बिल्ड होके फ़ोन में भी इंस्टॉल हो सकती है। काफ़ी बढ़िया चीज़ है यार ये, एकदम खतरनाक, ठीक है। अब मैं आप लोगों को कुछ इसके एडवांस फीचर्स के बारे में बताता हूँ जो कि इसको एक true production app building framework बनाते हैं, ठीक है। पहला फीचर जो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ वो है Branching, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे और आप यहाँ पर एक नई ब्रांच बना सकते हो। ब्रांच का क्या मतलब है मैं आपको बताता हूँ। मान लो मैं इसमें एक फीचर ऐड करना चाहता हूँ जिसमें मैं एक कैलकुलेटर देना चाहता हूँ इसमें, और मैं एक कैलकुलेटर कुछ इस तरह से देना चाहता हूँ कि मैं इंचेस को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना चाहता हूँ और मैं वो ऐड करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि वो असाइन हो जाए मेरे किसी कलीग को। तो मैं क्या करूँगा, उस कलीग को इस FlutterFlow Project का एक्सेस दे दूंगा और एक्सेस देने के बाद वो क्या करेगा, एक नई ब्रांच बनाएगा। तो वो न्यू पर क्लिक करेगा और यहाँ पर कैल्क नाम से एक ब्रांच बना लेगा कि भाई मैं कैलकुलेटर ऐड कर रहा हूँ, या फिर मैं कैलकुलेटर नाम से एक ब्रांच बना लूँगा। तो ये एक ब्रांच बन गई। अगर आपने Git के साथ काम किया तो आपको पता होगा ब्रांच क्या होती है, बट अगर नहीं किया तो मैं आपको बता दूं कि ब्रांच क्या करेगा, इस Project की एक तरह से एक कॉपी बनाएगा और उस कॉपी पे आप काम करोगे, यानी कि आप रिवर्ट कर सकते हो अपनी प्रीवियस मेन ब्रांच में। कहने का मतलब ये है कि आप एक नए फीचर में काम कर सकते हो, अगर वो बन गया तो मर्ज कर सकते हो उसको अपनी पुरानी ऐप में, और अगर वो काम नहीं करता है तो आप उस ब्रांच को स्क्वैश भी कर सकते हो, आप वहाँ पर उसको एकदम रिजेक्ट कर सकते हो। लेकिन मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा, एक नई स्क्रीन बनाऊंगा और स्क्रीन का नाम मैं रखने वाला हूँ कैलकुलेटर, ठीक है। तो मान लो कि मैं एक कैलकुलेटर के नाम से एक नया पेज बनाऊंगा, क्रिएट ब्लैंक पर क्लिक करूंगा, मैं एआई के थ्रू भी बना सकता हूं।
बट अभी के लिए मैं एक ब्लैंक स्क्रीन बनाऊंगा और मैं इसका नाम करूंगा इंच टू सेंटीमीटर, ठीक है। मैंने यहाँ पर इंच टू सेंटीमीटर कर दिया और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि लेटेस्ट से मैं यहाँ पर एक बनाना चाहता हूँ, मैं टेक्स्ट फील्ड डालूंगा सबसे पहले, text field, text field search करूँगा और यहाँ पर टेक्स्ट फील्ड डाल दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देखो कि एक टेक्स्ट फील्ड मैंने डाली और इसका जो लेबल है वो मैं रख दूंगा, क्या रखूँगा लेबल इसका मैं, एंटर वैल्यू इन इंचेस, और यहाँ पर एक टेक्स्ट, यहाँ पर मैं टेक्स्ट विजेट रखूँगा और यहाँ पर क्या होगा कि डिस्प्ले हो जाएगी मेरी, मैं इसकी यहाँ पर 34 कर दूंगा और यहाँ पर जो वैल्यू है वो मेरी डिस्प्ले हो जाएगी इन सेंटीमीटर, ठीक है। मैं चाहूँ तो इसको नीचे भी कर सकता हूँ, इसको ऊपर कर सकता हूँ और इसके ऊपर थोड़ी बहुत स्पेस वगैरह दे सकता हूँ। तो ये सब तो मेरा डिज़ाइन डिसीजन होगा। तो मैं यहाँ पर 23 कर दूंगा और मान लो इसके ऊपर भी मैं 23 करना चाहता हूँ, नीचे भी 23 करना चाहता हूँ, थोड़ी बहुत स्पेसिंग लेना चाहता हूँ, तो मैं ये सब चीज़ें कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये हेलो वर्ल्ड जो है यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ज़ीरो कर दूंगा इसको अभी। और मैं चाहता हूँ कि जैसे ही कोई इंसान यहाँ पर टाइप करे इंचेस में वैल्यू यहाँ पर सेंटीमीटर में आ जाए, ठीक है। तो मैं ये फीचर ऐड करना चाहता हूँ और मैंने मान लो ये फीचर अपनी इस ब्रांच में ऐड कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ब्रांच में क्लिक करूँगा तो अभी क्या है कि मैंने कैलकुलेटर नाम की ब्रांच बनाई है। तो यहाँ पर मेरी दो ब्रांचेस बनी हुई है, एक कैलकुलेटर बनी हुई है, एक मेन बनी हुई है। तो जो कैलकुलेटर वाली ब्रांच है उस पर मैं आप मर्ज में क्लिक करके इसको मर्ज कर सकता हूँ और अगर मैं चाहूँ तो इसको क्लोज कर सकता हूँ। कैलकुलेटर में अगर यहाँ पर लिखूँगा, मैं यहाँ पर स्मॉल लेटर्स में कैलकुलेटर लिखूँगा और मैं इस ब्रांच को क्लोज कर सकता हूँ। एक बार मेरा काम हो गया, मैंने मर्ज वगैरह कर लिया तो ठीक है। ये रही मेरी ऐप और यहाँ पर मैं इन सारी जो विंडोज़ हैं इनको बंद करूँगा। तो कुल मिलाकर मैं ऐसे कर सकता हूँ। मैं भी यहाँ पर क्या करूँगा कि एक नया पेज बनाऊँगा और इस पेज का नाम मैं रखने वाला हूँ कैलकुलेटर। और इस कैलकुलेटर पेज को मैं बनाऊँगा, सबसे पहले मैं इसमें डालने वाला हूँ एक टेक्स्ट फील्ड, ठीक है। और इसको मैं सेंटर करूँगा और मैं इसको यहाँ पर थोड़ा बड़ा बनाऊँगा और इसके बाद एक इसमें मैं टेक्स्ट फील्ड दूंगा और यहाँ पर इसका लेबल मैं रखने वाला हूँ एंटर वैल्यू इन इंचेस, ठीक है। और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर मैं लिखूँगा इंचेस टू सेंटीमीटर्स, ठीक है, इंचेस टू सीएम्स। और ये करने के बाद यहाँ पर अगर हम जैसे ही वैल्यू लिखें, मैं चाहता हूँ यहाँ पर वो अपडेट हो जाए, जो कि अभी मैं यहाँ पर ज़ीरो कर दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ कैसे होगी, ये हो सकती है Custom Functions का इस्तेमाल करके। अब Custom Functions क्या होते हैं, आप लोग क्या कर सकते हो, कुछ Custom Functions लिख सकते हो FlutterFlow के अंदर, ठीक है। तो Custom Functions को लिखने के लिए आपको आना पड़ता है कस्टम कोड में, Custom Functions में, और आप यहाँ पर एक नया फंक्शन बना सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एक कस्टम फंक्शन बनाना है जो कि क्या करेगा, जो आर्ग्यूमेंट है वो लेगा, सबसे पहले तो इंचेस वैल्यू लेगा, जो कि एक इंटीजर होगी, ठीक है, जो इंचेस की वैल्यू है वो मेरी डबल होगी, ठीक है, और इसकी जो रिटर्न वैल्यू है वो भी डबल होगी, ठीक है। तो यहाँ पर इसने क्या किया कि एक इंचेस टू सी एम्स नाम का एक फंक्शन बना दिया और अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कोड पायलट पे आऊँगा और मैं यहाँ पर ए आई कोड असिस्टेंट से कहूँगा कि write a function to convert inches to centimetres. तो ये क्या करेगा, ए आई की सहायता से मुझे ये काम करके दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप कस्टम कोड लिख सकते हो और इस कस्टम फंक्शन को रन करा सकते हो। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये काम कैसे हो सकता है। और यहाँ पर देखो ये इसने कोड लिख दिया है and yes I am good. तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी फंक्शन में क्लिक करूँगा, येस करूँगा और मेरा यहाँ पर जो कोड है वो मॉडिफाई हो चुका है, ठीक है। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और मैं सेव फंक्शन पर क्लिक करूँगा इसको सेव करने के लिए। इस फंक्शन को मैं सेव कर लूँगा और यहाँ पर मैं क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करके इसको मैं चेक कर सकता हूँ फंक्शन को कि क्या ये सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ठीक है। और ये सही चल रहा है, सेव भी कर लिया मैंने। अब मैं अपनी ऐप में वापस आऊँगा और अपनी ऐप में वापस आकर मैं क्या करूँगा कि आ, मैं कहूँगा कि जैसे ही यहाँ पर कोई वैल्यू चेंज हो, ठीक है, जैसे ही यहाँ पर कोई वैल्यू चेंज हो तो मैं यहाँ पर update page on text change करूँगा और यहाँ पर मैं डिले लगा दूँगा 200 और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसकी वैल्यू को क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि इसकी वैल्यू आ जाए एक विजेट स्टेट से और वो क्या हो, यहाँ पर हो टेक्स्ट फील्ड, ठीक है। और मैं चाहूँगा कि ये कस्टम फंक्शन रन होकर आए, ठीक है। तो ये चीज़ कैसे होगी, तो मैं यहाँ पर इसकी टेक्स्ट की वैल्यू पर आऊँगा और मैं कहूँगा कि जो इसकी वैल्यू आ रही है वो आए एक कस्टम फंक्शन से और वो है इंचेस टू सेंटीमीटर। अब मैं इसकी जो यहाँ पर वैल्यू है वो आएगी एक विजेट स्टेट से जो कि हमारी टेक्स्ट फील्ड होगी और मैं यहाँ पर कंफर्म कर दूंगा। तो जैसे ही मैं यहाँ पर कोई वैल्यू लिखूंगा मैं यहाँ पर चाहूँगा कि वो इंचेस से सेंटीमीटर में कन्वर्ट होके आए। चलो यार इस ऐप को चला कर देखते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। तो मेरा यहाँ पर उम्मीद यह है कि यहाँ पर मैं डालूंगा वैल्यू इंचेस में और उसके बाद मुझे यहाँ पर सेंटीमीटर्स में वो मिल जाएगी। तो मेरी ऐप जो है वो रन हो रही है, जैसे ये हो जाएगी मैं वापस आता हूँ। अब यहाँ पर ये मुझसे ईमेल भेज रहा है, ईमेल पूछ रहा है, तो मैं Harry at the rate H A A R dot com यहाँ पर डालूँगा, पासवर्ड्स डालूँगा और मैं लॉगिन यहाँ पर हो जाऊँगा। अब मैं क्या करूँगा, मैंने क्या किया ना कि जो मेरी ये स्क्रीन है ये कभी आएगी ही नहीं, तो मुझे यहाँ पर एक चीज़ और करनी पड़ेगी यार कि जो मेरा लॉगिन पेज है उसमें मैं एक बटन बनाऊँ जो कि नेविगेट हो कैलकुलेटर में। तो जल्दी से यहाँ पर एक बटन बनाऊँगा और मैं यहाँ पर इसका नाम रखूँगा कैलकुलेटर। तो ये जो बटन है इसका नाम मैं कैलकुलेटर रखूँगा।
और मैं कहूँगा कि यार जैसे ही इस पर कोई क्लिक करे ऐड एक्शन करूँगा, नेविगेट टू कर दूँगा कैलकुलेटर, ठीक है। और अब मैं अपनी इस ऐप को जो है इंस्टेंट रिलोड करूँगा और अब मैं देखता हूँ कि मेरा जो कैलकुलेटर है वो आ, मुझे दिखेगा कि नहीं लॉगिन होने के बाद। तो मैंने इंस्टेंट रिलोड किया, लॉग्ड इन मैं ऑलरेडी हूँ और अगर नहीं भी हूँ तो मैं हो जाऊँगा अभी दोबारा से, ठीक है। लेट्स वेट. हाँ, तो यहाँ पर नेक्स्ट लेसन पर मैं क्लिक करूँगा, होम पर क्लिक करूँगा। ये अपडेट हुआ नहीं यार, मैंने यहाँ पर कैलकुलेटर भी डाला हुआ। ओके, मैंने लॉगिन पेज पर डाल दिया एक्चुअली कैलकुलेटर, तो मुझे लॉग आउट करना पड़ेगा दोबारा से। तो मैं दोबारा से लॉग आउट कर लूँगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं यहाँ पर लॉग आउट करूँगा, कैलकुलेटर पे क्लिक करूँगा। अभी यहाँ पर नल आ रहा है, अगर मैं यहाँ पर थर्टी फोर लिखूंगा तो देखो thirty eighty six point three six आ रहा है, वन लिखूंगा टू पॉइंट फाइव फोर आ रहा है, सिक्सटी सिक्स लिखूंगा देखो ये आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, सेवेंटी एट लिखूंगा ये आ रहा है, तो ये मुझे इंचेस टू सेंटीमीटर में कन्वर्ट करके दे रहा है यूजिंग Custom Functions, ठीक है। अब इसके बाद FlutterFlow में और भी बहुत सारे फीचर्स होते हैं, जैसे कि एक फीचर होता है Cloud Function. Cloud Function की सहायता से क्या होता है, जैसे मान लो आप लोग एक ईमेल भेजना चाहते हो, जैसे ही Firebase का कोई एक इवेंट फायर होता है तो, तो आप Cloud Function को डिप्लॉय कर सकते हो और आपके Cloud Functions जो हैं ईमेल वगैरह भेज देंगे आपके यूज़र को। तो FlutterFlow एक कंप्लीट फ्रेमवर्क है जिसकी सहायता से आप लोग अपनी एंड्रॉयड ऐप्स बना सकते हो, आईओएस ऐप्स बना सकते हो और उसकी, उसी के साथ साथ आप अपना कस्टम कोड एक्सपोर्ट कर सकते हो, आप अपने कोड को व्यू कर सकते हो। कस्टम आईडीई इसके अंदर होती है जिसकी सहायता से आप अपने कोड को व्यू कर सकते हो। और भी बहुत सारी इसमें ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम एक्सप्लोर आने वाली वीडियोस में कर सकते हैं। अगर आप लोग को इंटरेस्ट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एक एंड टू एंड ऐप इससे बना सकते हैं, इसका एआई बिल्डर बहुत कमाल का है। आपको क्या लगता है कि इस तरह के लो कोड प्लेटफॉर्म को आपको भी यूज़ करोगे क्या, और अगर नहीं करोगे तो क्यों नहीं करोगे? ये टाइम बचाता है, आपको वही चीज़ करके देता है जो कि आपको शायद घंटों की कोडिंग के बाद करो, और उसी के साथ साथ ये आपको एक सॉलिड ऐप बना कर देता है जिसको आप लोग अपने कोड से कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो इस पर आपका क्या व्यूज़ है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.